कि एक वक्त था जब तुझसे बेंतहां प्यार करता था अब तो तुझ महबद बन चलियाए तो मुझे फर्क नहीं पड़ता अब तो तुझ महबद बन चलियाए तो मुझे फर्क नहीं पड़ता एक वक्त था जब तेरी परवाह करता था अरे एक वक्त था जब तेरी परवाह करता था, अब तो तु मेरे खातिर बना भी हो जाए तो मुझे फर्क नहीं पढ़ता, अब इस पर गौर फर्माईगा, एक वक्त था जब तुझे हजारों मेसेज लिखा करता था, सोशल मेडिया का जमाना है उसी पर है, कि एक वक्त था जब तुझे हजारों मेसेज लिखा करता था, और कोई काम न था मेरा, बस दिन पर तेरा लास्ट सीन देखा करता था, आप सुन ले, अब सुन ले कि अब तो अर्सा बीद गया है विजिट कियोए तेरी प्रोफाइल को अरे अब तो अर्सा बीद गया है विजिट कियोए तेरी प्रोफाइल को, जा, जा तू 24 गंटे उनलाइन रह जाए, मुझे फर्क नहीं बढ़ता, एक वक्त था जब तुझे बिछड जाने का डड़ लगा रहता था, एक वक्त था जब तुझे बिछड जाने का डड़ ल जातों से कि अब तू एक क्या सो मर्तबा छोड़ जाए तो मुझे फर्क नहीं परता, एक वक्त था जब तुझे फ्यार करता था, एक वक्त था, जब तुझे बिन एक पल न रह सकता था, बैचेन गुमशुदा सा अकेले पन से ड़ता था, लेकिन अब सुन ले, अब सुन कि अब तो तद उम्र तनहा रहना पड़ जाए तो फर्क नहीं पड़ता, एक वक्त था, जब तुझे कोई छू लेता तो मेरा खून खौल उड़ता था, आप भी मेरी तरह अगर पजेशिव रहे हैं तो रिलेट कर पाएंगे, एक वक्त था, जब तुझे कोई छू लेता अगर आपके पास सिर्फ और सिर्फ उपर की खूपसूरती और बीतर आपके अंदर कुछ भी नहीं है तो आप बद्दे ही हो तो अपने हुसन के सिवा कुछ नहीं है तेरे पास अगर तो जा तू किसके साथ हम विस्तर भी हो जाए तो मुझे फर्क नहीं पढ़ता अरे अपने हुसन के सिवा कुछ नहीं है तेरे पास अगर तो जा तू किसके साथ हम विस्तर भी हो जाए तो मुझे फर्क नहीं पढ़ अरे इतना गुरूर किया तुन्हे अपने इस मिट्टी के जिस्म पर जा ये तेरा जिस्म किसी और का हो जाए जब वर्क नहीं पढ़ता एक वक्त था जब तेरे लिए खुदा से मननते मांगता था अरे मुझे खुद तो कुछ चाहिए न था सिर्फ तेरे लिए अपने खुदा को आजमाता था अरे मुझे खुद तो कुछ चाहिए न था सिर्फ तेरे लिए अपने उस खुदा को आजमाता था लेकिन अब सुन लेगी अब तो ने जुपता हूँ ने पूछता हूँ ने मा किसी को अब तो बले तू खुद खुदा बन चलिया है तो मझे फर्क नहीं परता एक वक्त था एक वक्त था जब शेड लिखा करता था तेरे लिए और सुनाता था मैं फिलो में अरे अब तो अर्से बाद लिखी है अदूरी सी कविदा तुझ पे तुझ पे लिखी है इसलि अब आगे से कभी कुछ ना भी लिखा जा तो मुझे फर्क नहीं पड़ता बताना तुझे मिल जाये मुझ जैसा कोई और अगर अगर जा जा तू अब ओरों को असमा ले मुझे फर्क नहीं पड़ता एक वक्त था जब तुझे प्यार करता था मैं थोड़ा सा emotional हो गया मैं actually एक वक्त था जब तुझे थार की भीड में पैचान लिया करता था ये पंक्ति आम है बहुत ज्यादा खास इसलिए गवहर प्रोवईयेगा एक वक्त था जब तुझे हजारों की भीड में पैचान लिया करता था हिजाब में होती अगर तो आँखों से पैचान किया करता था अरे अब तो निगाहों से ओजल किया है मैंने तुझे कुछ इस कदर कि स्पीड में बैठी तु मुझे कहीं सुन भी रही है तो मुझे फर्क नहीं पड़ता एक वक्त था जब तुझे व्यार करता खैर फिर भी करता हूँ शुक्रिया तेरा कि तुझे खोने से मैंने बहुत कुछ पा लिया है नजमे गजले शायरिया सब मिल गई है मुझे और इनोंने तो जैसे गले से लगा लिया है अब तो मुझे सुनने वाले भी है, चाहने वाले भी है, दाथ देने वाले भी है अब तो last way perform करूँ तब भी सुनने वाले है अब तो मुझे सुनने वाले भी है, चाहने वाले भी है, दाथ देने वाले भी है अरे खुद ही मैं मस्त हो गया है तेरा ये जाए इतना कि अब कोई सुनने आए या ना आए फर्क नहीं पड़ता अब फर्क नहीं पड़ता खेर चाहता तो नहीं था कि तुझे यूँ बे नकाब करूं सबके सामने खेर चाहता तो नहीं था कि तुझे यूँ बेनकाब करूँ सबके सामने लेकिन सुन ले कि एक बेवफा मेरी कलम से बेइजदत हो जाए तो मुझे फर्क नहीं पड़ता एक वक्त था जब तुझसे प्यार करता है याद कर वो वक्त जब एक लब्ज नहीं सुन पाता था मेरे किलाफ और अब देख यहां के तेरी तोहीन पे तालिया पच रही है तो मुझे फर्क नहीं बढ़ता एक वक्त आ जब तुछ से प्यार करता था थेंकी सोबर्स, थेंकी सोबर्स